Hello friends, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। मैं सूरज यादव आप सभी का अपने youtube channel पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम जानने वाले हैं हीरो की hf deluxe की emi details के बारे में। फ्रेंड्स, एक हमारे सब्सक्राइबर्स भाई हैं जिन्होंने ये कमेंट किया था, जिनका नाम है दोस्तों डी एन डी व्लॉग्स, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। फ्रेंड्स, इन भाई ने कमेंट किया था अगर हम चालीस हज़ार पेमेंट करते हैं डाउन पेमेंट, तो फ्रेंड्स हमें जो महीने की emi है वो कितनी आएगी। दोस्तों ने ये कमेंट करके पूछा था, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक प्रॉपर वीडियो बना दी जाए जिससे दोस्तों आप सभी लोगों को पता चल जाए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना और जो भी लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, हम बात करेंगे दोस्तों इसमें आपको एक साल और दो साल और तीन साल की emi के बारे में इसमें वीडियो में आज हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आप इस बाइक को दोस्तों अगर एक साल की emi पर लेते हैं तो दोस्तों मैंने जो इसका जो प्राइस ली है मैंने वो टॉप मॉडल की ली है। इसके टॉप मॉडल की ऑन रोड प्राइस है वो है दोस्तों सेवेंटी सिक्स थाउजेंड से सेवेंटी सेवन थाउजेंड के बीच है। और अगर इस बाइक को आप एक साल की emi के पर लेते हैं तो दोस्तों अगर आप इस बाइक के लिए चालीस हज़ार डाउन पेमेंट करते हैं तो जो आपका लोन अमाउंट हो जाता है वो हो जाता है आपका दोस्तों थर्टी सिक्स थाउजेंड, छत्तीस हज़ार रुपये आपका लोन अमाउंट हो जाता है। और आपको जो मंथली emi देनी पड़ेगी वो देनी पड़ेगी तीन हज़ार चार सौ चालीस रुपये। और टोटल ये बाइक दोस्तों आपको पड़ेगी बयासी हज़ार रुपये की। वहीं दोस्तों अगर इस बाइक को आप दो साल के लिए emi पर लेते हैं तो आपका जो डाउन पेमेंट है वो आपका सेम रहेगा चालीस हज़ार और आपका दोस्तों लोन अमाउंट भी सेम ही रहेगा। तो दोस्तों आपकी मंथली emi आएगी वो आएगी दोस्तों आपकी उन्नीस सौ चार रुपये। और दोस्तों ये बाइक आपको जो टोटल पड़ेगी emi के बाद वो पड़ेगी आपको छियासी हज़ार रुपये की, एटी सिक्स थाउजेंड रुपये की पड़ेगी ऑन रोड। और वहीं दोस्तों अगर इस बाइक को आप तीन साल के लिए emi पर लेते हैं तो दोस्तों जो आपका डाउन पेमेंट है वो सेम रहेगा चालीस हज़ार, आपका लोन अमाउंट भी दोस्तों सेम ही रहेगा। और इसमें दोस्तों आपको छत्तीस महीने तक emi पे करनी पड़ेगी। दोस्तों जो आपका मंथली emi आएगी वो आएगी आपकी एक हज़ार तीन सौ बानवे रुपये। दोस्तों emi पे करने के बाद आपको ये टोटल बाइक पड़ेगी आपको इक्यानवे हज़ार रुपये की। यहाँ दोस्तों आपको ये बाइक पड़ेगी नाइन्टी वन थाउजेंड रुपये की ऑन रोड। तो फ्रेंड्स ये थी इस hero hf deluxe की ऑन रोड प्राइस की दोस्तों, और ये emi details है पूरी एक से लेकर तीन साल तक। तो होप करता हूँ दोस्तों आप सभी लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना आपकी वीडियो कैसी लगी। दोस्तों ऐसे ही नई नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलेंगे दोस्तों आपसे किसी ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को एंड तक देखने के धन्यवाद। Thank you so much.